Bihar and you are watching Miracle Unique classes. बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल Miracle Unique classes में। और आज के इस वीडियो में मैं लेकर के आया हूं आपके लिए अमेजिंग फैक्ट का पार्ट 5। जैसा कि मैंने बताया था कल आपको कि मेरी पांचवी वीडियो भी आ रही है स्टोरीज़ बिहाइंड वर्ड्स, यानी वर्ड्स बिहाइंड स्टोरीज़, आप जो भी बोले, यानी कुछ ऐसे शब्द होते हैं अंग्रेजी भाषा में जिनके पीछे कुछ कहानियाँ छिपी हुई है, जिनसे पहले कुछ ना कुछ घटनाएं घटी हुई है और उन कहानियों को लेकर के मैंने ये वीडियो बनाई है। और मैं ऑलरेडी आपको चार पॉइंट बता चुका हूँ। सबसे पहला पॉइंट मैंने बताया था आपको ब्रेकफास्ट के बारे में कि ब्रेकफास्ट इसका नाम क्यों पड़ा। दूसरा ओनियन, प्याज को ओनियन ही क्यों कहते हैं। तीसरा लेपर्ड, यानी तेंदुए को हम लेपर्ड ही क्यों कहते हैं। चौथा कागज़ को हम पेपर ही क्यों कहते हैं। और आज कलम को हम पेन ही क्यों कहते हैं। कलम को हिंदी में लेखनी कहते हैं। हाँ स्टूडेंट्स, कलम को हम लेखनी कहते हैं और उर्दू लैंग्वेज में हम कलम कहा करते हैं। हिंदी में लेखनी और उर्दू में कलम। तो मैं आपको आज बताने वाला हूं कि लेखनी या कलम को आखिर पेन ही नाम क्यों दिया गया। तो दोस्तों जानते हैं इस फैक्ट को। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक वर्ड लिखा है पेन्ना। मैंने एक यहाँ पर वर्ड लिखा है P E double N A, penna, जिसका हिंदी अर्थ होता है पंख और पर, और ये एक लैटिन भाषा का वर्ड है। लैटिन भाषा में पेन्ना का अर्थ होता है पंख या पर। और पुराने ज़माने में, एंशंट टाइम में, ओल्डन टाइम्स में लोग पहले पंख से ही लिखा करते थे, पंछियों के पंख से, पक्षियों के पंख से ही लोग लिखा करते थे। और उसमें स्याही हुआ करता था, इंक हुआ करता था, और इंक पॉट का लोग इस्तेमाल किया करते थे, यूज़ किया करते थे, प्रयोग में लाया करते थे। और पंख से ही लोग लिखा करते हैं, लिखा करते थे, क्योंकि उस समय कोई भी पेन वेन नहीं था, ना पेंसिल था ना पेन था। बहुत बाद में जा कर के नीब आया एक, उसके बाद कांड़ा आया, लेकिन उन सब से भी पहले लोग पंख से लिखा करते थे, यानी इंक में डुबोकर उसे पंख से लिखा करते थे। तो यहाँ पर पेन्ना का हिंदी होती है पंख या पर, यानी पंछियों का जो पंख होता है उसको लैटिन भाषा में पेन्ना बोलते हैं। और इसी शब्द को लेकर के जब पेन का निर्माण हुआ, जब लोगों ने पेन बनाना शुरू किया, तो सोचा कि भाई इस कलम को, इस लेखनी को अंग्रेजी का कौन सा नाम दिया जाए। तो उन लोगों ने सोचा कि हम लोग पहले तो पर से लिखा करते थे, पंख से लिखा करते थे, जो एक कलम का कार्य करता था, जो एक कलम की ज़रूरत को पूरा करता था, यानी एक कलम की ज़रूरत को वो पूरी करता था। तो क्यों ना ये जो कलम हमने बनाया है, ये जो लेखनी हमने बनाया है, इसका नाम क्यों ना हम पेन जैसा ही दें, है ना, यानी सॉरी पेन्ना जैसा ही दें। तो उन लोगों ने इसमें से एक एन को हटाकर और ए को हटाकर उन लोगों ने, है ना, पेन नाम रख दिया कलम को, लेखनी को। यानी पेन्ना लैटिन भाषा का एक वर्ड है जिसकी हिंदी होती है पंख या पर, और पुराने ज़माने के लोग पंख से लिखा करते थे। उसके बाद जब कलम का निर्माण हुआ, जब कलम को लोगों ने बनाया, लेखनी जब बनाए गए, तो लोगों ने सोचा कि इसका क्या नाम दिया जाए। तो भाई चलो इसका नाम दिया जाए पेन, यानी पेन्ना में से एन ए को उन लोगों ने हटा दिया। जैसे कि यहाँ पर मान लेते हैं कि इसको हटा देते हैं हम, तो यहाँ पर बच जाता है पेन, जिसका मतलब होता है कलम या फिर लेखनी। तो दोस्तों ये था कि पेन शब्द यानी कलम के लिए लिखने के लिए लोग पेन शब्द का यूज़ क्यों करते हैं और पेन का निर्माण के पीछे कौन सी कहानी छिपी थी। तो कहानी यही थी जो मैंने आपको अभी-अभी बतलाई है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी और इस तरह की जानकारी पा करके भी आप लोगों के अंदर एक अजब सी फीलिंग, एक डिफरेंट फीलिंग जग ही रही होगी कि भाई इस तरह के वर्ड्स की जानकारी तो हमें नहीं थी, पर आज जान करके मुझे एक बहुत बड़ी नॉलेज मिल गई है, एक बहुत बड़ा ज्ञान मुझे मिला है कि इन सारे शब्दों के पीछे जो छिपी हुई कहानी है वो क्या है। और भी बहुत सारे वर्ड्स लेकर के आऊँगा दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। अभी और भी बहुत सारे शब्द हैं जिनके पीछे कुछ ना कुछ कहानियाँ छिपी है, कुछ ना कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ ना कुछ हकीकत और तथ्य हैं। उन सारे हकीकतों को, उन सारे फैक्ट्स को मैं आप लोगों को, मैं अपने चैनल Miracle Unique classes पर मैं आपको बताने वाला हूँ। तब तक आप इंतज़ार कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मैं हर दिन प्रतिदिन मैं दो-दो वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ। और हाँ, कमेंट बॉक्स में आप लिखना ना भूलें कि ये वीडियोज़ आपको कैसी लगी हैं और इससे रिलेटेड अगर आपको और भी वीडियो चाहिए तो मैं तुरंत ही अपलोड करूँगा अपने चैनल Miracle Unique classes में। तब तक के लिए दोस्तों, have a nice day, have a good day.